नमस्कार, आप देख रहे हैं NEXT9NEWS। मेरा नाम है दीपक गुप्ता और महाराष्ट्र की सियासी सत्ता को लेकर चर्चा करना चाहेंगे कि एक समय था जब महाविकास अघाड़ी सरकार की खूब चर्चा हो रही थी, लेकिन एक आज का समय है जब फडणवीस और शिंदे सरकार की बहुत ज्यादा चर्चा हो रही है। बीएमसी चुनाव को लेकर चर्चाएं महाराष्ट्र में जारी है, लेकिन विधानसभा चुनाव जो 2019 में हुए थे वहां पर जिस तरीके से सत्ता का खेल बदला था वो हर किसी ने देखा था। ये देखा था कि कैसे महाविकास अघाड़ी सरकार का जन्म हुआ था और 2019 में ajit pawar और देवेंद्र फडणवीस ने सीएम और डिप्टी सीएम पद की शपथ ली थी। अब उसको लेकर चर्चा जारी है और एक बहुत बड़ा चौंका देने वाला खुलासा हुआ है। आपको बता दें कि जिस तरीके से ये सवालात आ रहे हैं कि उद्धव की वापसी कौन करा पाएगा महाराष्ट्र में, तो सब कह रहे हैं कि शरद पवार हैं जो करा सकते हैं uddhav thackeray की वापसी, क्योंकि शरद पवार चाणक्य नीति के साथ आगे चलना जानते हैं और वो जानते हैं कि कैसे बीजेपी को दबाया जा सकता है। और एक समय जब था जब फडणवीस और ajit pawar ने 2019 में चुनाव जीतने के बाद शपथ ली थी, ये शपथ को लेकर चर्चाएं जारी थी, लेकिन तब बीजेपी की गाड़ी सिर्फ 105 करीब विधायकों पर आकर रुक गई थी और बहुमत के लिए आप सब जानते हैं करीब 146, 145 समथिंग विधायकों की आवश्यकता पड़ती है और ऐसे में शिवसेना को यहां पर पूरी तरीके से मौका मिल गया था बार्गेनिंग करने का। उनको यह मौका मिल चुका था कि बीजेपी के साथ खुलकर अपनी बात रख सकते हैं, क्योंकि वहां पर जरूरत है शिवसेना पार्टी की जरूरत बीजेपी को थी, ना कि जितनी जरूरत बीजेपी को शिवसेना की थी। ये सारी बातें आप जानते हैं। तो शिवसेना की जरूरत बीजेपी को थी और ये बात सबको पता चल चुकी थी और इसी का फायदा यहां पर एनसीपी ने भी उठाया था, क्योंकि एनसीपी के भी करीब तिरपन विधायक जीते थे उस समय। तो एनसीपी के साथ भी अगर गठबंधन करती है सरकार बहुमत में आती तो वहां पर गठबंधन देखने को मिला था और ajit pawar ने यहाँ पर डिप्टी सीएम पद के लिए आगे गए थे। लेकिन ये अब खबरें सामने आई है कि तब कई नेताओं को फोन करके खुद शरद पवार ने यह जानकारी दी थी कि दिल्ली आ रहे हैं ajit pawar और बाकी का मामला आप संभाल लीजिएगा। यानी कि कईयों ने यह कहा था कि ajit pawar तब शरद पवार से अलग हटकर अपने आप को आगे रख रहे थे uddhav thackeray के खिलाफ और यहां पर शिंदे के खिलाफ, तमाम नेताओं के खिलाफ। लेकिन अचानक से उनको लेकर चर्चा इस बात की हुई कि ajit pawar को शरद पवार ने ही भेजा था बीजेपी के साथ साठगांठ करने के लिए। ये सारी खबरें सामने आई। लेकिन क्या वो फोन सिर्फ इसलिए किया गया था कि ajit pawar शपथ ले बीजेपी के साथ घुल मिलकर, या ajit pawar वापिस आ जाए इसलिए फोन किया गया था? ये सब अपने आप में बड़ा रहस्यमय बना हुआ है। लेकिन जिस तरीके से चर्चा यहां पर सामने हो रही है कि बीजेपी का समर्थन साल 2019 में एनसीपी ने किया था, यानी शरद पवार की पार्टी ने, तो क्या एक बार फिर से 2024 के चुनाव में कर सकती है एनसीपी के यहाँ पर बीजेपी का समर्थन? वैसे तो अब उन्हें किसी के समर्थन की जरूरत नहीं, क्योंकि शिंदे और फडणवीस की सरकार जबरदस्त चल रही है और शिंदे के पास इतने विधायक तो हैं ही कि वो अपने दम से आगे सरकार को बढ़ा भी सकते हैं और बीजेपी के भी यहाँ पर सभी विधायक अभी तक साथ दे रहे हैं, बीजेपी के कहने पर चल रहे हैं। लेकिन जिस तरीके से माहौल बना है, जिस तरीके से बातें सामने आई हैं, कब तक आखिर uddhav thackeray का साथ शरद पवार देते हैं, ये देखना भी बेहद दिलचस्प रहेगा। बने रहे चैनल के साथ ऐसी और तमाम जानकारियों के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।